सो हे व्हाट्सअप गाइस, कैसा आप सभी। सो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ओप्पो के कुछ ऐसे डिवाइस के बारे में जिनके लिए आप लोगों को अपकमिंग अपडेट्स के अंदर कुछ नए फीचर्स हैं वो देखने को मिलेंगे, कुछ चेंजेस हैं वो देखने को मिलेंगे। तो इसी के बारे में आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो अगर आपको ये अच्छी लगती है तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को यहाँ पर ऑल पे प्रेस कर लेना। सबसे पहले बात करते हैं हमारे फर्स्ट चेंज के बारे में जो कि अपकमिंग अपडेट के अंदर होने वाला है। मान लो गाइस अभी आपके डिवाइस के अंदर जो ColorOS 13 का जो अपडेट है ना वो चल रहा है, चाहे बीटा अपडेट हो या फिर स्टेबल अपडेट हो, तो उसके अंदर आप लोगों को जो कंट्रोल सेंटर है वो यहाँ पर कुछ इस टाइप का देखने को मिलता है, जहां पर आइकन्स है उनको आप लोग एक बार यहाँ पर गौर से देखिए, आप लोगों को ज्यादा डिफरेंस है ना वो यहाँ पर नहीं मिलता है। लेकिन अगर आप लोग देखते हो कुछ नए अपडेट के अंदर तो आप लोगों को जो कंट्रोल सेंटर है वो कुछ इस टाइप का मिलता है। तो आप लोगों को वैसे यहाँ पर पता नहीं लग रहा होगा कि इसके अंदर कौन सा चेंज है ना वो यहाँ पर किया गया है। तो ध्यान से देखना, ये वाले जितने भी जो आइकन्स हैं इनके अंदर वाले जो कलर है ना वो आप लोगों को फिल देखने को नहीं मिलते हैं। जैसे कि ये साइलेंट मोड का जो यहाँ पर आप लोगों को लोगो मिलता है वो एकदम लोगो है, अंदर इसके अंदर कोई भी कलर है वो फिल नहीं है। लेकिन अगर आप लोग देखते हो नए वाले कंट्रोल सेंटर के अंदर तो यहाँ पर जितने भी आप लोगों को आइकन्स मिलते हैं इनके अंदर आपको ब्लैक कलर का जो लेआउट है वो देखने को मिलता है। तो ये जो कंट्रोल सेंटर है वो दिखने में थोड़ा ज्यादा बढ़िया लगता है अगर आप लोग इसको कंपेयर करते हो इस वाले कंट्रोल सेंटर से। और ये वाला जो कंट्रोल सेंटर मैं आपको बता रहा हूँ वो अपकमिंग ColorOS का जो अपडेट है उसके अंदर आने वाला है। और जिन डिवाइस के अंदर ColorOS 13.1 का अपडेट है वो नहीं मिला है उन सभी के अंदर आप लोगों को ये वाला चेंज है वो यहाँ पर जल्दी ही देखने को मिल जाएगा। बात करते हैं सेकंड चेंज के बारे में, तो वो आपको मिलेगा विजेट सेक्शन के अंदर। तो आपको प्लस वाले आइकन के अंदर आना है और यहाँ पर आपको रिकॉर्डर का एक जो विजेट है ना वो देखने को मिलता है। तो ये एक टोटली नया विजेट है ना जो कि यहाँ पर ओप्पो की तरफ से ColorOS 13.1 Update के अंदर यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है। तो मान लो आप लोगों को इसको ऐड करना है तो कैसे आप लोग इसको ऐड कर सकते हो। तो अगर आप लोग यहाँ पर swipe down to home screen में शेल्फ है उसको यूज करते हो तो आप लोगों को कुछ इस तरीके का जो लेआउट है वो मिलता है। और नीचे की तरफ आप लोग देख पा रहे होंगे, आपको दिखाने के लिए मैंने दो विजेट है वो ऐड कर लिए हैं जो कि रिकॉर्डर का है। डायरेक्टली आप लोग यहाँ से इस पर क्लिक करके रिकॉर्डिंग है उसको ऑन कर सकते हो। कुछ सिचुएशन ऐसी हो जाती है कि आप लोगों को यहाँ पर वन क्लिक के अंदर रिकॉर्डिंग है उसको ऑन करनी पड़ जाती है, तो उसके लिए आप लोगों को ये वाला जो विजेट है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर सही रहने वाला है। अभी बात करते हैं हमारे एक और चेंज के बारे में। थर्ड चेंज है वो आपको मिलेगा सेटिंग एप्लीकेशन के अंदर। तो यहाँ पर आप लोग ओपन करोगे कनेक्शन एंड शेयरिंग के अंदर।
स्क्रीन कास्ट के अंदर। तो फाइनली यहाँ पर जो स्मार्ट नोटिफिकेशन है इसका ऑप्शन है ना वो आ चुका है। अगर आप लोगों को अपने घर के अंदर कोई भी एक एलईडी है जो कि स्मार्ट एलईडी है तो उसके अंदर आप लोगों को अपने जो नोटिफिकेशन है वो यहाँ पर देख सकते हो। आपके फ़ोन के अंदर जो नोटिफिकेशन आएंगे वो सभी नोटिफिकेशन है वो आप लोग अपनी एंड्रॉइड एलईडी है उसके अंदर यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो। और भी आप लोगों को कुछ एडवांस फीचर्स है ना वो देखने को मिलते हैं अगर आप लोग इस ऑप्शन को यहाँ पर यूज़ करते हो। तो यही थे कुछ फीचर्स के बारे में जो कि आप लोगों को बताने थे। तो वेट करने आप लोगों को उनका लेटेस्ट अपडेट का, और जैसे कोई लेटेस्ट अपडेट है वो रिलीज होगा किसी भी ओप्पो डिवाइस के लिए, सो उसका आप लोगों को जो यहाँ पर लेटेस्ट पोस्ट है वो हमारे इसी टेलीग्राम चैनल के अंदर मिल जाएगी। तो जरूर से इसको ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करना। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।